हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ChinuGungun Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी रसोई में बन रही है mango fruity और आप देख सकते हैं कि हमने घर पे ही mango fruity बनाई है और इसका कलर भी कितना अच्छा है। जब आप बनाओगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ, हम जब घर पे ही mango fruity बना सकते हैं तो मार्केट से क्यों लाना। इसके लिए मैंने लिया है एक आम और एक कैरी ली है। इसका आम को मैं छील लूँगी। इस तरह से आम को मुझे छील लेना है। mango fruity को हम घर पे बना के और एक आम से एक आम से कई गिलास mango fruity बना सकते हैं। तो फिर घर से ही, बाज़ार से क्यों लाना, घर पे ही mango fruity हमें बना लेनी चाहिए। इस तरह से मैंने आम को पीसेस में कट कर लिया है। पूरे आम को मैं कट करके और एक कटोरी में निकाल लूँगी इसको। ये देख सकते हैं मैंने आम को निकाल लिया है। और अब मैं इसी तरह से कैरी को भी छील लूँगी। कैरी का पूरा छिलका मुझे उतार लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैं कैसे छिलका निकाल रही हूँ। इस तरह से हम पूरा छिलके को इसका निकाल लेंगे और इसको छिलके को निकालने के बाद हम इसको भी कट करेंगे टुकड़ों में, पीसेस में, छोटे-छोटे टुकड़ों में हमें कट कर लेना है। मेरी कैरी तो कच्ची थी तो अंदर से भी कट रही थी, आपकी पकी हो तब भी आप ऊपर ऊपर से उतार सकते हैं। इसका ऊपर ऊपर का जो होता है गीदा उसको उतार लें और ऐसे पीसेस में कट कर लें और इसको कट करके भी एक कटोरी में मैं निकाल लूँगी। इस तरह से मैंने सारे कैरी को काट लिया है। और अब मैं इस कैरी, कैरी को और आम को मिक्सी का जार, जार में डाल दूँगी। मैं, मैंने लिया है एक मिक्सी का जार और इसमें कैरी को डाल दी है और इसको आम को भी मैं इसी में डाल दूँगी और इसको पीस लूँगी। और इस तरह से मैंने इसको पीस लिया है मिक्सी के जार में। आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से पीसा है। और अब मैं इसको एक पैन में निकाल लूँगी। पूरे को हमको एक पैन में निकाल लेना है। पैन में निकालने के बाद मैं इसको पैन को गैस पे रख दूँगी। गैस पे रख दिया है और गैस ऑन कर ऑन करने के बाद इसको हमें इस तरह से चलाते रहना है जब तक कि ये पूरी तरह से पक नहीं जाए। इसको अच्छे तरह से चलाते हुए पकाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं कि किस तरह से इसमें बबल्स पड़ रहे हैं। और इस तरह से जब तक बबल पड़ेंगे जब तक हमें इसको अच्छी तरह से पका लेना है। और इसको पकाने के बाद हम डालेंगे इसमें चीनी और एक कैरी एक आम के साथ मैंने चार चम्मच चीनी डाली है। और इसका जो मेजरमेंट था बिल्कुल परफेक्ट रहा था, मैंने जो बनाया था।
बहुत ही अच्छी मार्केट में जैसी आती है सेम वैसी ही fruity बनी थी। और चीनी डालने के बाद भी इसको हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे अच्छी तरह। और पकाने के बाद मैं इसको गैस से नीचे उतार दूँगी और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। ठंडा करने के लिए हम थोड़ी देर इसको घुमाएँगे और थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा हमें इसको छान लेना है। इस तरह से मैंने एक छन्नी ली है और इसको सारे को छन्नी में डाल के और मैं इसको अच्छी तरह से छान लूँगी। मैंने सारे को निकाल लिया है और अच्छी तरह से मेरे को इसके छन्नी में इसके जो सब कुछ जो बारीक वाला है वो निकल जाएगा और जो इसके थोड़े थोड़े से तिनके रह गए होंगे, रेसे रह गए होंगे कैरी के कैसे भी, तो वो सारे ऊपर रह जाएँगे और इसका जो पल्प है बिल्कुल बारीक वो निकल जाएगा नीचे। इस तरह से हमें इसको छान लेना है बहुत ही अच्छी तरह से। मैंने इसको अच्छी तरह से छान लिया है, आप देख सकते हैं ये हमारा निकला। और अब हम इसमें पानी मिला सकते हैं। मैंने इसमें मिलाया है दो ग्लास पानी। आप चाहो तो पूरी में अच्छी तरह से आइस भी डाल सकते हो। मैंने इसमें चार की पीसेस आर आइस के डाले हैं, चार क्यूब्स आइस के डाल दिए हैं। और अब मैंने इसमें डाल दिया है दो ग्लास पानी। और पानी डालने के बाद भी जो इसका टेस्ट था ना बहुत ही अच्छा आया था, आप देख सकते हैं। और इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। हम जब घर पे ही इस तरह से fruity बना सकते हैं तो बाज़ार से लाना ही क्यों। हमारी fruity बनके तैयार है। देख सकते हैं कितनी अच्छी कलर आया है fruity का, टेस्ट भी बहुत अच्छा था। और अब हम इसको सर्व करेंगे। अब मैंने इनको गिलासों में डाल दूंगी और आप देख सकते हैं कि ये कितनी बिल्कुल परफेक्ट fruity बनी है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनी है। इस तरह से एक आम के साथ एक कैरी होना बहुत ज़रूरी है। इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, खट्टा मीठा वाला आता है। और आप देख सकते हैं हमारी fruity का कलर।